स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा आठ प्रखर कार्य पुस्तिका में से समग्र मूल्यांकन नंबर भाग एक। ये समग्र मूल्यांकन भाग एक और भाग दो दिए गए हैं, जिस जिसमें सबसे पहले समग्र मूल्यांकन भाग एक है। भाग एक में पहला प्रश्न है, रेखांकित शब्दों के समान अर्थ वाले शब्द लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। क, कुछ लोग दोस्त को खाली जगह भी कहते हैं, तो खाली जगह में दोस्त को मित्र लिख सकते हैं, सखा लिख सकते हैं। ख, भोजन को खाली स्थान भी कहते हैं, तो यहाँ खाना आ जाएगा, भोजन को खाना भी कहते हैं। प्रश्न नंबर दो, रेखांकित शब्दों का विलोम शब्द खाली स्थान में भरिए और वाक्य पूरा कीजिए। यह पुस्तक नई नहीं बल्कि, यहाँ नई जो अंडरलाइन कर रखा है इसका विलोम शब्द भरना है, तो नई का विलोम शब्द पुरानी हो जाएगा और वाक्य बन जाएगा यह पुस्तक नई नहीं बिल्कुल बल्कि पुरानी है। ख, इस गांव में एक नहीं, एक का विलोम शब्द अनेक होता है, एक नहीं अनेक सुंदर घर हैं। संयुक्ताक्षर युक्त शब्दों में से संयुक्ताक्षर ढूंढकर लिखिए। शब्द दे रखें संदर्भ, कृतज्ञ, संपन्न, हमेशा, वक्ष, स्थल, श्रमिक, कार्य, पत्र, संबल, ज्ञानी, क्षमा, साध्य, त्रिभुज, विश्राम, निकम्बा। इनमें से हमने सब छांट कर लिखे हैं। संदर्भ, कृतज्ञ, संपन्न, वक्ष, त्रिभुज, निकम्मा, स्थल, श्रमिक, पत्र, कार्य, ज्ञानी, क्षमा, विश्राम। निम्न प्रश्न नंबर चार है, निम्नलिखित वाक्यों में प्रयुक्त क्रिया शब्द एवं काल ढूंढकर लिखिए। पहला वाक्य है, रानू कल गाना गाएगी। इसमें से क्रिया शब्द है गाएगी और काल है इसमें गाएगी का मतलब भविष्यत काल। दूसरा है, उदय दौड़ रहा है, क्रिया शब्द है दौड़ रहा है और काल वर्तमान काल। सभी लड़कों ने नृत्य किया, क्रिया शब्द नृत्य किया आएगा और काल आएगा भूतकाल। प्रश्न नंबर पाँच है, निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलकर लिखिए। गाड़ियाँ, गाड़ियाँ का वचन बदलकर लिखेंगे, ये बहुवचन है, एक वचन में लिखेंगे गाड़ी। चप्पल, चप्पल एक वचन है, इसका बहुवचन लिखेंगे चप्पलें। प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। आलसी का विलोम शब्द चुस्त, भीतर का विलोम शब्द बाहर, उठाना का विलोम शब्द गिराना, खोलना का विलोम शब्द बंद करना।
प्रश्न नंबर सात है, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश पढ़ते हैं पहले। एक मजदूर ने पूरे दिन कड़ी मेहनत करके जो रुपया कमाया, उसे अपनी फटी पुरानी चादर के कोने में बांधकर बस्ती की ओर चल पड़ा। बहुत दूर उसने अपने कच्चे झोंपड़े के धुएँ को आकाश में चक्कर काटते देखा और देखते ही समझ गया कि माँ उसके लिए खाना बना रही है। उसके घर में उसकी बूढ़ी माँ के अलावा और कोई सगा संबंधी नहीं था। उसके घर में सिवाय एक चूल्हे के और दो चार बर्तनों के अलावा और कोई साज सामान नहीं था, मगर फिर भी वह खुश था। सामने की सड़क पर बारात जा रही थी। सामने बारात को देखकर वह कल्पना में खो गया कि एक दिन उसका भी ब्याह होगा और वह भी ऐसे ही बारात लेकर निकलेगा। उसके साथ साथ बाजे बज रहे होंगे। तभी किसी ने उसकी पीठ पर हाथ मारते हुए उसे पीछे पीछे हटने को कहा। बस जैसे उसका सपना ही टूट गया। प्रश्न है, गरीब मजदूर ने अपने कच्चे झोंपड़े से निकले धुएँ को कहाँ चक्कर काटते हुए देखा? धरती में, आकाश में, झोंपड़ी में। तो आकाश में देखा था उसने, यहाँ हम सही का निशान लगा देंगे। प्रश्न नंबर दो, वह मजदूर किसको देखकर अपने ब्याह की कल्पना करने लगा? बूढ़ी माँ को, अपने सगे संबंधी या बारात को? तो बारात को यहाँ हम सही का निशान लगा देंगे। मजदूर के ब्याह की कल्पना कहाँ मिल गई? धूल में, पानी में, सड़क में। तो धूल में मिल गई। प्रश्न नंबर चार, समान अर्थ वाले शब्द लिखिए। ब्याह का मतलब शादी, माँ का मतलब माता, सिवाय का मतलब केवल, सगा संबंधी का मतलब रिश्तेदार। तो इस तरह से था ये बच्चों समग्र मूल्यांकन मूल्यांकन का भाग नंबर एक। इसी तरह से हम भाग नंबर दो लेकर के आएंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।